Hello and welcome friends, आज का ये वीडियो Microsoft access पर आधारित है और दानिश इकबाल, मिस्टर दानिश इकबाल जी का कमेंट आया हुआ है और उसके आधार पर ये वीडियो बना रहा हूँ। तो Microsoft access ओपन कर लेते हैं। इनका कहना है कि डिस्काउंट कैसे कैलकुलेट होकर आएगा, तो ये यहाँ से हम चलते हैं, पूरा प्रोसीजर ही मैं दिखा देता हूँ आपको। और यहाँ से व्यू पे क्लिक कर लीजिए और यह ओके एंटर प्रेस किया। अब यहाँ पर जो है कस्टमर आईडी मैं डाल दूंगा। चलिए यहाँ पे कस्टमर आईडी डाल देते हैं, कस्टमर आईडी। और ये कस्टमर आईडी मैं ऑटो नंबर ही रखता हूँ, आप अगर चाहें तो टेक्स्ट भी रख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं कस्टमर का नाम लिख लेता हूँ, तो यहाँ लिखता हूँ कस्टमर नेम। कस्टमर का नाम लिखने के बाद इसका डेटा टाइप टेक्स्ट रखेंगे। फिर यहाँ पर जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पर प्रोडक्ट का नेम आएगा, तो यहाँ लिखता हूँ मैं प्रोडक्ट नेम। तो अब यहाँ प्रोडक्ट का नेम हम लिखेंगे और फिर यहाँ पर प्रोडक्ट की जो प्राइस होगी वो आ जाएगी, तो यहाँ प्राइस आ जाएगी। तो इसको हम रखेंगे, ये देख सकते हैं आप, करेंसी डेटा टाइप आप रख सकते हैं इसको। यहाँ करेंसी हमने दे दिया है, ओके, और फॉर्मेट इसकी करेंसी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राइस के बाद यहाँ पे हम करेंगे यूनिट नेम। तो यूनिट का क्या नाम हो सकता है, जैसे मान लीजिए कोई शॉपिंग मॉल है तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बिकती हैं अलग अलग किस्म की, जैसे ग्रोसरीज के आइटम होते हैं, टॉयज़ के आइटम होते हैं, ओके, तो इस तरह के अलग अलग इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम होते हैं, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर हम यूनिट नेम बना देते हैं। I will type the value that I want. Next, अब यहाँ पर हमको एक एक यूनिट बनाना है। जैसे मान लीजिए मैंने बना दिया ग्राम, फिर यहाँ बना दिया किलोग्राम, फिर यहाँ बना दिया मिलीलीटर। ऐसे करके आपको जितना यूनिट आपको चाहिए हो वो सारी यूनिट्स आप यहाँ बना लें। यहाँ पे मैं कर देता हूँ टन, फिर यहाँ पे कर देता हूँ क्विंटल, यहाँ हमने क्विंटल कर दिया। फिर यहाँ पर मैं कर देता हूँ किलोलीटर, ओके। इस तरह से जो भी आपको यूनिट चाहिए हो यहाँ पे कर देता हूँ पीसेस, PIECE piece. फिर यहाँ पे पैक्स कर सकते हैं हम, फिर यहाँ पे पैकेट कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने कुछ यूनिट्स बना ली हैं और अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा और यहाँ से फिनिश पे क्लिक कर दूंगा, तो ये यूनिट हमारी बन करके तैयार हो जाएगी, ये ड्रॉप डाउन में शो होगी। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे यूनिट कर देते हैं हम, सिर्फ यूनिट। तो ये यूनिट जो है डेसिमल में भी हो सकता है, इसे कोई सामान 1.5 किलो भी खरीदा जा सकता है, 2.5 किलो भी खरीदा जा सकता है। तो इसको हम बना देते हैं सबसे पहले नंबर, ओके, और यहाँ से लॉन्ग इंटीजर पे जाकर के इसको हम कर देते हैं डबल, तो ये हो गया हमारा। अब फिर नीचे जैसे आएंगे तो यहाँ पर हमें discount calculate करना है, तो यहीं पर हम discount calculate कर लेते हैं, डिस्काउंट। ओके, तो ये जो प्राइस है इसी के आधार पर हम discount calculate करेंगे। तो यहाँ पर <clears throat> currency कर देते हैं, और या आप यहाँ पर नंबर भी रख सकते हैं। नंबर रखेंगे तो क्या फ़ायदा होगा वो दिखाता हूँ। यहाँ पर हम पॉइंट में भी डाल सकते हैं, ये इसको डबल कर देते हैं और यहाँ पे करेंसी जो फॉर्मेट है इसको हम हटा करके क्या कर देते हैं, परसेंट कर देते हैं, परसेंट। तो यहाँ डिस्काउंट परसेंट में आप देंगे और उसी में कैलकुलेट होकर आएगा। ओके, तो अब यहाँ डिस्काउंटेबल अमाउंट हो जाएगा, डिस्काउंटेबल अमाउंट, तो कितना अमाउंट डिस्काउंट होने के बाद आएगा वो यहाँ पर आ जाएगा। और इसको भी हम क्या करेंगे, नंबर रखेंगे और यहाँ से इसको कर लेंगे डबल। ओके, तो ये कर दिया हमने। अब यहाँ पर करेंसी ये जो फॉर्मेट है उसको हम परसेंट नहीं बनाएंगे, जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्मेट जो है परसेंट में है। ठीक है, अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये प्राइस और ये डिस्काउंट, इसके बीच में हम एक काम करते हैं, एक यहाँ पर रो इंसर्ट करा लेते हैं टोटल के लिए। टोटल छूट गया है तो यहाँ टोटल कर लेंगे, ये टोटल कर लेंगे हम, यहाँ पे टोटल कैलकुलेट होकर आ जाएगा। इसको नंबर रखेंगे, ठीक है, या यहाँ पे करेंसी भी कर सकते हैं, फिलहाल मैं नंबर रख लेता हूँ और यहाँ से कर देता हूँ इसको डबल। ओके, तो ये काम हो गया। इसके आधार पर आप discount calculate कर सकते हो। अब आगे यहाँ पर क्या करना है, अगर टैक्स लगाते हैं तो टैक्स यहाँ पर आ जाएगा, तो ये टैक्स कर दिया हमने और इसको रखेंगे हम नंबर, यहाँ से नंबर रख लिया और यहाँ पर आकर के इसको डबल बना देते हैं, चूंकि 1.5% ऐसा करके भी टैक्स दे सकते हैं, तो इसके लिए हम यहाँ पे डबल रख लेते हैं ताकि हम पॉइंट में भी वैल्यूज एंटर कर सकें। तो परसेंट यहाँ पर फॉर्मेट परसेंट रख दीजिए आप, ये हो गया। अब यहाँ पर टैक्स अमाउंट आ जाएगा, यानी कि परसेंट के आधार पर जो आपने परसेंट लगाया, टैक्स परसेंटेज जो लगाया उसके आधार पर ये अमाउंट कितना हुआ, तो यहाँ पर अमाउंट आ जाएगा। और ये अमाउंट जो है नंबर रखता हूँ मैं और फिर इसको डबल बना लेता हूँ यहाँ से, और यहाँ डबल हो गया, तो ये टैक्स अमाउंट भी कैलकुलेट होकर आ जाएगा। ठीक है, फाइनल पेएबल, फाइनल पेबल, ये लास्ट में आएगा। ओके, इसको भी मैं क्या करता हूँ, करेंसी कर देता हूँ इसको। ओके, तो अब यहाँ से हमको करना है क्लिक और ये आ गया। तो इस तरह से हमें ये दिखाई देगा। अब हमको यहाँ से क्वेरी बनानी है। चलिए ये क्वेरी बनाते हैं, चलते हैं क्वेरी डिजाइन पर और यहाँ से ऐड करवा लेते हैं इसको और एक एक चीज को अब नीचे ऐड करवाते हैं। Customer ID, customer name, product name, price, unit name, और फिर यहाँ पर यूनिट, फिर यहाँ पर टोटल, फिर यहाँ पर डिस्काउंट, फिर डिस्काउंटेबल अमाउंट, फिर टैक्स, फिर टैक्स अमाउंट और एट लास्ट यहाँ पे फाइनल पेएबल। ठीक है, तो ये सारी चीजें यहाँ पे हमने रख ली हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले हम टोटल कैलकुलेट करेंगे, तो कोलन लगा लीजिए, स्क्वायर ब्रैकेट बना लीजिए। टोटल कैलकुलेट करने के लिए प्राइस इनटू क्या करना है, यूनिट। यूनिट नेम नहीं करना है आपको, यूनिट ही रखना है। अब यहाँ पर डिस्काउंट आएगा, तो डिस्काउंट कैसे निकलेगा, तो यहाँ पर जो भी आप डिस्काउंट देंगे वो आ जाएगा आपका यहाँ पर। ये जो दिख रहा है आपको डिस्काउंट टेबल अमाउंट, वो यहाँ पर आ जाएगा। वो कैसे आएगा मैं दिखा रहा हूँ अभी। ये डबल क्लिक करता हूँ, यहाँ पर हमें कर्सर को रखना है, थोड़ा इसको विथ बढ़ा लेता हूँ, आपको बहुत ही ऑब्वियसली दिखाई देगा। अब यहाँ पर देखिए ये कोलन लगा लिया हमने, स्क्वायर ब्रैकेट बना लीजिए आप। तो जो हमारा टोटल है उसी पर डिस्काउंट आएगा, टोटल इनटू, ये इनटू किया हमने, और अब डिस्काउंट यहाँ पे लिखना है, तो यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट बनाइए, लिखिए डिस्काउंट। ओके, तो ये डिस्काउंट कर दिया हमने, तो टोटल इनटू डिस्काउंट, तो ये आ जाएगा हमारा डिस्काउंटेबल अमाउंट। ठीक है, चूंकि हमने फॉर्मेट डिस्काउंट का क्या रखा है, परसेंट रखा है, तो इस वजह से यहाँ पे कैलकुलेट होकर आ जाएगा। अब यहाँ पे टैक्स है और टैक्स अमाउंट है, तो यहाँ हमको सीधा टैक्स अमाउंट कैलकुलेट करना है। कैसे कैलकुलेट करेंगे आइए दिखाता हूँ। यहाँ पे कोलन लगा लीजिए, स्क्वायर ब्रैकेट बनाइए। स्क्वायर ब्रैकेट बनाने के बाद आपको क्या करना है, फाइनल पेएबल जो आपने लिया हुआ है, ठीक है, उसको नहीं लेना है आपको, आपको टोटल पे लेना है। तो यहाँ पे टोटल रखिए, ये टोटल हो गया, और इनटू आपको टैक्स लगा दीजिए, यहाँ पे टैक्स लिख दीजिए। इसको लिखने से क्या होगा ना कि जो आपका टैक्स आपने लिया है उसका फॉर्मेट आपने रखा है परसेंट, ओके, तो इस वजह से क्या होगा, ये कैलकुलेट होकर आ जाएगा। ठीक है, तो ये कर दिया हमने। अब क्या करना है हमें, यहाँ फाइनल पेएबल calculate करना एट लास्ट। ओके, तो यहाँ पर जा करके मैं इसको थोड़ा जूम पे लेता हूँ काम, और यहाँ से हमको कोलन लगाना है। कोलन लगा लिया आपने। अब फाइनल पेएबल calculate कैसे होगा, देखिए टोटल जो है, टोटल इसमें से आप माइनस कर दीजिए क्या, डिस्काउंटेबल अमाउंट। तो यहां लिखता हूं मैं डिस्काउंटेबल अमाउंट। आप देखिए डिस्काउंटेबल अमाउंट मैंने यहां लिखा है, वही चीज यहां पे लिख दिया हमने। तो ये हमारा आ जाएगा फाइनल पेएबल। बस ओके प्रेस कर दीजिए, काम आपका हो गया। यहाँ से रन पे क्लिक करिए तो ये सारी चीजें इस तरह से आएंगी। अब आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, पूरा काम हो चुका है। यहाँ पर जैसे मान लीजिए पहले कस्टमर है, जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया यहाँ पे जावेद। ओके, अब जावेद ने प्रोडक्ट कौन सा खरीदा, जैसे मान लीजिए उन्होंने खरीदा कीबोर्ड, कीबोर्ड खरीद लिया। अब यहाँ पर प्राइस जो है, जो भी प्राइस हो कीबोर्ड की, जैसे मान लीजिए 200 रुपये प्राइस है, एंटर प्रेस किया हमने तो यहाँ 200 रुपये के फॉर्मेट में आ गया। अब यहाँ पे यूनिट जो भी हो उनकी उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे मान लीजिए पीस पैकेट जो भी हो यहाँ पे आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए पैक कर दिया मैंने और यहाँ पे यूनिट कर दिया मैंने 30, तो 30 यूनिट से खरीदेंगे तो उसके हिसाब से यहाँ टोटल कैलकुलेट होकर आ जाएगा। आप चाहे तो यहाँ करेंसी फॉर्मेट रखते हो तो यहाँ रुपीज का सिंबल भी आ जाता है जैसे यहाँ पे आ रहा है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर डिस्काउंट की बात है तो मान लीजिए इस पे 2.2% का डिस्काउंट लगा तो डिस्काउंटेबल अमाउंट आ जाएगा 132 रुपए। ओके, अब यहां पर टैक्स आएगा तो मान लीजिए टैक्स इस पे लग रहा है 15.5% का, तो ये आ गया हमारा टैक्स अमाउंट और फाइनल पेएबल। आप देख सकते हैं ये हमारा फाइनल पेएबल अमाउंट है। ठीक है, इसी तरह से यहां पर जब फिर दूसरे कस्टमर की बात आएगी, जैसे मान लीजिए राम, ये लिख दिया हमने। अब मान लीजिए इन्होंने खरीदा मॉनिटर। ओके, अब यहां पर जैसे ही आएंगे तो मॉनिटर की प्राइस आएगी, तो मान लीजिए 4000 रुपए का एलसीडी मॉनिटर इन्होंने खरीद लिया। अब हो गया ये प्राइस 4000 है, तो यहाँ पे दो मॉनिटर का प्राइस जो है आ गया 8000 रुपए। अब इस पे जो डिस्काउंट है वो 0.50% का है। डिस्काउंट जैसे ही हमने किया तो यहाँ पे ये देखिए कितना रुपए, 40 रुपए डिस्काउंट होकर आ गया। अब यहाँ पे टैक्स लगाने की बात है। अब मान लीजिए इस पे टैक्स लग रहा है 28% का, तो यहाँ 28% का टैक्स लगा दिया हमने और यहाँ पर आ गया फाइनल पेएबल अमाउंट। तो इस तरीके से करके आप ये सॉफ्टवेयर क्रिएट कर सकते हैं। मैं एक बार और दिखाता हूं आपको। ये देखिए यहाँ पे मैं लिखता हूं दुर्गेश, ये लिखा हमने। और मान लीजिए कि ये खरीद रहे हैं रेडमी का मोबाइल, रेडमी, ओके, और इसकी जो प्राइस है वो है 7,800 रुपये। ओके, ये कर दिया हमने। अब ये मान लीजिए एक ही पीस खरीद रहे हो या पीस पीस में ही मान लेते हैं या पैक्स में मान लेते हैं। अब मान लीजिए ये 5 आइटम इसके खरीद रहे हैं तो इसके हिसाब से यहाँ टोटल आ गया। अब इस पर जो टैक्स लग रहा है वो लग रहा है मान लीजिए 18.5% का, तो 18.5 यहाँ पे जैसे ही करेंगे तो ये परसेंट में आ जाएगा अपने आप, तो ये परसेंट में आ गया और ये डिस्काउंटेबल अमाउंट आ गया। डिस्काउंटेबल अमाउंट देख रहे हैं आप, 18.5% का डिस्काउंट हमने दिया, ठीक है। तो इसकी प्राइस घट करके कितनी आ गई, इतनी आ गई, ठीक है। तो ये डिस्काउंट हो गया इस पे। अब मान लीजिए यहाँ पे टैक्स देना है तो टैक्स इस पे लग रहा है 12% का, तो यहाँ टैक्स आ गया। तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो से आपको हेल्प जरूर मिलेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.